हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Crazy About CAR के एक और फ्रेश वीडियो में। तो आज का वीडियो जो है वो उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है जो भी जो है फोर्ड की फीगो हो गई, एस्पायर हो गई, फ्री स्टाइल हो गई और इकोस्पोर्ट हो गई, ये चार कार जो है वो ऑन करते हैं, वो भी डीजल के अंदर। तो क्या प्रॉब्लम है और उसका क्या सॉल्यूशन है, उसके ही बारे में आज हम बात करने वाले हैं वीडियो के अंदर। तो बिना टाइम वेस्ट करें चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले जो बात करते हैं कि जो इसका प्रॉब्लम है वो कौन सा प्रॉब्लम है, तो वो बेसिकली प्रॉब्लम तो खैर क्या ही है, इसकी जो है एक नॉइज़ आती है जो कि आपकी कार नई भी हो या पुरानी भी हो, अगर वो पार्ट चेंज भी करवा लेते हो तो भी जो है थोड़े टाइम के बाद जब वो पार्ट घिस जाता है या उसके अंदर प्ले आ जाती है तो वो पार्ट जो है वो मतलब कि अपना आगे से एक टिक टिक करके नॉइज़ आती है। तो मैं जिसकी बात कर रहा हूँ वो है इसका जो इंटरकूलर का माउंट रहता है वो। तो बेसिकली मैं आपको अगर अपनी कार दिखाऊँ तो ये आप देख सकते हो, चली है कुछ, ये आप देख सकते हो ट्वेंटी वन, ये आप देख सकते हो twenty one thousand eight hundred sixty six kilometre. और ये जो प्रॉब्लम है वो करीब मुझे सोलह हज़ार या आ, उससे भी कम किलोमीटर के अंदर जो है मुझे फेस हो गई थी। तो होता था ये कि जो उसका रबर का जो ऊपर का बूस्ट रहता है वो हीट होने के कारण या थोड़ा मतलब कि थोड़े टाइम मतलब कि बहुत ही कम टाइम के अंदर गाड़ी अभी एक डेढ़ साल हुए हैं, तो उसके अंदर क्या था कि वो पार्ट जो है वो नॉइज़ करने लगता था। तो वो उसका काम क्या रहता है कि जो अपना इंटरकूलर रहता है उसको वाइब्रेशन नहीं देना। तो मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा कि जो है मैंने उसका permanent solution क्या कर दिया। तो वो नॉइज़ जो देता था तो उससे क्या होता कि आपका अगर बॉनेट भी नीचे रहेगा तो आगे की रेडिएटर साइड से जो है जब मेटल और प्लास्टिक का पार्ट जो है एक दूसरे घिसता है और एक दूसरे को टच करता है तो कैसे नॉइज़ करता है, वैसा नॉइज़ कर रहा था। तो उसका मैंने बेसिकली शोरूम पे भी बता दिखाया, तो उन्होंने जो है इसका माउंट है उसको चेंज करने का कहा, जो कि आपका करीब 500-600 रुपये का आता है। बट वो भी ऐसा रहता है कि आप उसको इंस्टॉल करवाते हो और थोड़े टाइम के बाद वो भी ऐसे हो जाएगा। तो जैसे मैंने वहाँ अपने शोरूम सर्विस स्टेशन पे बात की तो उन्होंने ऐसा बताया कि वो आप उसको अगर चेंज भी करा लोगे तो भी वो प्रॉब्लम जो है वो थोड़े टाइम के बाद आ भी सकता है। तो मैं इसका permanent solution ढूंढ रहा था। तो अभी आप देख सकते हो इतने किलोमीटर्स के अंदर मैंने काफ़ी सारे इसके आ, कैसे जो है मैं उसको नॉइज़ कैंसिल कर सकता। तो मैंने वहाँ पर डबल साइड टेप भी लगाई, बट उससे क्या रहता था कि जब इंजन गर्म होता था तो डबल साइड का टेप का जो ग्लू रहता है वो निकल जाता था और जो नॉइज़ करता था वो फिर से करने लगता था। तो अभी मैंने permanent solution कर दिया है। तो अभी मैं आपको बाहर ले जाता हूँ और दिखाता हूँ कि मैंने सॉल्यूशन कौन सा करा है, क्या चीज़ ली है, प्लस जो है मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ वो। तो चलिए मैं आपको बाहर दिखाता हूँ।
तो अभी मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ जो मैंने यहाँ पर किया है काम। तो आप देख सकते हो ये इसका इंटरकूलर का ये वाला बूस्ट रहता है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पर आप दोनों साइड देख सकते हो मैंने स्पंज लगाया हुआ है। तो बेसिकली क्या होता है कि जैसे हमारा इंजन ऑन होता है तो इंजन की जो वाइब्रेशन रहती है वो ये पूरा पार्ट जो हिलता है। तो आगे क्या रहता है, अगर रबर उसका प्रॉपर रहेगा तो जो अपना नॉइस रहता है वो नॉइस नहीं आता। बट क्या होता है उसके बीच में गैप बन जाती है, तो उसके कारण पाइप के साथ साथ अपना ये इंटरकूलर है वो भी हिलता है और उसके कारण ये भी नॉइस करता है। तो इसका आपके पास जो है परमानेंट सॉल्यूशन के लिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि किस टाइप से जो है हम इसको स्पंज लगा सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली हमें एक स्पंज ले लेना है इस टाइप से, कोई भी आपके पास स्पंज हो वो, प्लस जो है आपको एक फेविकॉल ले लेना है जो अपना नॉर्मल रहता है स्टेशनरी के ऊपर वो वाला। तो इसको क्या करना है कि आपको प्रॉपर मतलब कि देखना है कि उसके अंदर वहाँ पर फिक्स आ जाता है तो उतना आपको कट कर देना है और फेविकॉल जो है इसके ऊपर जो है आपको लगा देना है। और फेविकॉल लगाने के बाद जो है उसको थोड़ा मतलब कि ऐसा होना चाहिए कि आप अगर उसको दबाओ तो फेविकॉल जो है थोड़ा बहुत निकलता हो। तो उस कंडीशन के अंदर आपको क्या करना है, उसको वहाँ पर जो है फिक्स कर देना है और उसको सूखने देता है। अभी आप जो है यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना, आपको फेविकॉल ही जो नॉर्मल रहता है वही यूज़ करना है। अगर आप जो है फेविक्विक केयर उसका यूज़ करोगे तो उससे क्या होगा कि वो परमानेंट फिक्स हो जाता है और वो आगे जाके फिर अगर आपको इन फ्यूचर अगर खोलना रहता है तो वो खोल नहीं पाएगा। और इसमें क्या रहेगा कि आप इसको सिंपली पानी या पेट्रोल अगर टच होगा तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो ओपन हो जाएगा। तो अभी जो है मैंने आपको प्रॉपर इसका सॉल्यूशन बता दिया है, इसका आप यूज़ कर सकते हो। उससे क्या होगा कि आपके जो है मतलब कि पाँच सौ छः सौ रुपये फालतू में नहीं लगेंगे। और अगर लगते भी है, चलो हम लगा देते हैं, बट वो परमानेंट सॉल्यूशन फिक्स हो जाता है तो अच्छी बात है। अगर ये मतलब कि नहीं होता और मैंने ये वीडियो जो है वो इसको मतलब कि ये पूरा मैंने लगाए ऑलमोस्ट हफ्ता हो चुका है और उसके बाद मैं ये बना रहा हूँ, तो उसके अंदर मैंने गाड़ी कार को है नॉर्मली वॉश भी किया है, इंजन नहीं वॉश किया है, नॉर्मली वॉश किया है। तो उसके बावजूद भी जो है गाड़ी चली भी है, गर्म भी मतलब कि अपना इंजन भी गर्म होता है, तो उसके बावजूद भी ये प्रॉपर फिक्स है, वहाँ से निकला नहीं है और उसके कारण जो है कोई भी नॉइज़ भी नहीं आ रही है। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.